जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज की इस वीडियो में साइंस के शानदार और बहुत ही बेहतरीन प्रश्नों को लेकर आए हैं। ये सभी प्रश्न प्रत्येक वर्ष एग्जामों में बार बार पूछे जा रहे हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी टाइम बर्बाद ना करते हुए। तो आज के सेशन का सबसे पहला प्रश्न है, स्वचालित फ्यूज बनाने में प्रयोग होने वाला रोज मेटल किसका मिश्र धातु होता है? ऑप्शन है बिस्मिथ का, लेड का, टीन का या फिर सभी का। यहाँ पर फ्यूज कर लेंगे, टाइपिंग एरर है तो क्या हो जाएगा, स्वचालित फ्यूज बनाने में प्रयोग होने वाला रोज मेटल किसका मिश्र धातु होता है? तो ये बिस्मिथ का भी होता है, लेड का भी होता है और टीन का भी होता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, उपयुक्त सभी। एग्जाम में संकेत भी पूछा जाता है तो बिस्मिथ का संकेत होता है बी आई और इसका परमाणु क्रमांक होता है तिरासी, याद रखना है। लेड का संकेत क्या होता है, पीबी होता है और इसका परमाणु क्रमांक बेरासी होता है, याद रखना है। टीन का क्या होता है, तो टीन का परमाणु संकेत एस एन होता है और उसका परमाणु क्रमांक पचास होता है। सभी पॉइंट्स को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है, अस्थियों में कैल्शियम की मात्रा किस टेस्ट द्वारा पता की जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीवीआई प्रश्न है। ये प्रश्न बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ पे अस्थि हो जाएगा, टाइपिंग एरर है। तो अस्थियों में कैल्शियम की मात्रा किस टेस्ट द्वारा पता की जाती है? तो बीएमडी टेस्ट के द्वारा, याद रखना है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बीएमडी का फुल फॉर्म पूछा जाता है तो बोन मिनरल डेंसिटी होता है, याद रखना है। बोन मिनरल डेंसिटी होता है बीएमडी का फुल फॉर्म। और ऑप्शन ए में जो है ईसीजी टेस्ट, ये हृदय से संबंधित है, याद रखना है। और ऑप्शन बी में जो है ईईजी टेस्ट, ये मस्तिष्क से संबंधित है, याद रखना है। एक प्रश्न और यहाँ से पूछा जाता है कि अस्थियों के अध्ययन को क्या कहते हैं। यहाँ पे जो अस्थि है इसके अध्ययन को क्या बोलते हैं, तो ऑस्टियोलॉजी बोलते हैं, याद रखना है। सभी पॉइंट्स को याद रखना इंपॉर्टेंट है। तीसरा प्रश्न है, बायोटिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? चलिए आंसर करेंगे, बायोटिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? सोच समझ कर आंसर करना है। तो इसका सही जवाब है विटामिन एच का रासायनिक नाम क्या है, तो बायोटिन है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। विटामिन ए का क्या है सभी को बता देते हैं, चलिए। तो विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है, याद रखना है। विटामिन बी का थायमिन है। विटामिन सी का क्या है, तो विटामिन सी का एस्कॉर्बिक एसिड है, सभी को याद रखना है। विटामिन ई का क्या होता है, तो विटामिन ई का टोकोफेरॉल होता है। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल होता है और विटामिन के का फिलोक्विनोन होता है। सभी को याद रखना है क्योंकि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट है, लाल दवा का रासायनिक नाम क्या होता है? फटाफट से आंसर करेंगे। चलिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है, लाल दवा का रासायनिक नाम क्या होता है? तो इसका राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन सी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा पोटेशियम परमैंगनेट, याद रखना है। लाल दवा का रासायनिक नाम क्या होता है, तो पोटेशियम परमैंगनेट होता है। कभी कभी आपको ऑप्शन में पोटेशियम परमैंगनेट ना देकर इनका सूत्र दे दिया जाता है, तो चलिए उनका सूत्र को भी बता देते हैं। तो पोटेशियम परमैंगनेट का सूत्र होता है, यहाँ पे लिख देते हैं के एम एन ओ फोर, याद रखना है। पोटेशियम परमैंगनेट का सूत्र क्या होता है? तो के एम एन ओ फोर सूत्र को भी याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न है, प्याज में कौन सा अम्ल पाया जाता है? चलिए आंसर करेंगे। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए, चैनल पर नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेंगे ताकि आने वाले समय में इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे कभी मिस ना हो। तो प्याज में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो सल्फेनिक अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, गाजर का रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? फटाफट से आंसर करेंगे। चलिए सारे प्रश्न सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए गए हैं। गाजर का रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो इसका राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, कैरोटीन। ऑप्शन सी में भी कैरोटीन है, टाइपिंग एरर है, कोई दिक्कत नहीं। ऑप्शन ए भी सही है, सी भी सही है, कैरोटीन याद रखना इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा हार्मोन लड़ो या उड़ो हार्मोन कहलाता है? चलिए आंसर करते जाएंगे। कौन सा हार्मोन लड़ो या उड़ो हार्मोन कहलाता है? सोच समझ का आंसर करना है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, एड्रीनेलिन हार्मोन। ये हार्मोन लड़ो या उड़ो हार्मोन कहलाता है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क के किस भाग द्वारा होता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे। यहाँ पे श्वसन कर लेंगे। श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क के किस भाग द्वारा होता है? इसका सही जवाब है option C medulla oblongata. Option C बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और इसी मस्तिष्क में याद रखना है, इसी मस्तिष्क में शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि होती है, याद रखना है, जिसे मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, पेट्रोल की गुणवत्ता किससे अभिव्यक्त की जाती है? फटाफट से आंसर करेंगे। पेट्रोल की गुणवत्ता किससे अभिव्यक्त की जाती है? ऑक्टेन संख्या से, सीटेन संख्या से या कैरेट से? तो याद रखना है पेट्रोल की गुणवत्ता किससे अभिव्यक्त की जाती है? तो ऑक्टेन संख्या से। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ऑक्टेन संख्या से। इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखना है। नेक्स्ट है, एंजाइम क्या होते हैं? चलिए आंसर करते जाएंगे। एंजाइम क्या होते हैं? वसा, शर्करा, विटामिन या फिर प्रोटीन। तो याद रखना एंजाइम एक प्रकार का प्रोटीन होता है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इस प्रश्न को याद रखिएगा, पूछा गया प्रश्न है एंजाइम क्या होता है? तो प्रोटीन होता है। नेक्स्ट है, जल गैस का संयोजन होता है। सोच समझ का आंसर करना है। और फ्रेंड्स सेशन के एंड में अपना अपना स्कोर जरूर देना है कि आपने कितने प्रश्न का सही सही जवाब दिए हैं। तो जल गैस किसका संयोजन होता है? तो ये सी और एच टू यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का संयोजन होता है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्न ईंधनों में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे। और फ्रेंड्स आपको प्रश्न के लेवल को देखकर पता चल गया होगा कि सारे प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट लाए हैं। तो निम्न ईंधनों में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? तो ईंधन हाइड्रोजन है। जी बिल्कुल सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, हाइड्रोजन। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, वायु शक्ति जिसे विंड पावर बोला जाता है में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? सोच समझ का आंसर करना है। चलिए और अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो सभी लोग सेशन को दिल से लाइक करेंगे। तो वायु शक्ति में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? तो गतिज ऊर्जा याद रखना है, गतिज ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है वायु शक्ति, बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और गतिज ऊर्जा को काइनेटिक एनर्जी भी बोलते हैं, याद रखना है। नेक्स्ट है, किसी इंसान को पूरी ऊंचाई का प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई कितनी होनी चाहिए? पूछा गया प्रश्न है, सोच समझ का आंसर करना है। यानी कि पूछा जा रहा है किसी इंसान को अगर अपना पूरा प्रतिबिंब देखना है तो उसके लिए समतल दर्पण की लंबाई कितनी होनी चाहिए? तो याद रखना है जितना आदमी का हाइट है उसका आधा होना चाहिए, यानी कि इंसान के ऊंचाई का आधा। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखना है। नेक्स्ट है, डायनेमो किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है? यह प्रश्न काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, साइंस का ये फेवरेट प्रश्न है। डायनेमो किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा किसके साथ? जी बिल्कुल यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ध्यान देना है, डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। नेक्स्ट है, विज्ञान की किस शाखा में जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है? फटाफट से आंसर करेंगे, सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है इसलिए सेशन में एंड तक बने रहना है। और फ्रेंड्स अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो विज्ञान की वह कौन सी शाखा है जिसमें जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, क्या जाएगा? पोलियो बायोलॉजी। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, संसार का सबसे छोटी कोशिका का नाम क्या है? चलिए आंसर करेंगे, संसार का सबसे छोटी कोशिका का नाम क्या है? तो देखिए इसका राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम। याद रखना है यह संसार का सबसे छोटी कोशिका का नाम है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर आपसे पूछे कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है तो याद रखना है यकृत है। यकृत जो है यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। अगर पूछे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है तो याद रखना है क्या है, पीयूष ग्रंथि, जो मस्तिष्क में पाया जाता है। नेक्स्ट है, किस वैज्ञानिक ने कोशिका की खोज की थी? चलिए आंसर करेंगे, किस वैज्ञानिक ने कोशिका की खोज की थी? इसका राइट आंसर है रॉबर्ट हुक ने, याद रखना है। बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस गैस को मार्श गैस भी कहा जाता है? यह प्रश्न काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। चलिए आंसर करेंगे, किस गैस को मार्श गैस भी कहा जाता है? तो याद रखना है मीथेन को कहा जाता है, जिसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर मीथेन। सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, एक जूल कितने कैलोरी के बराबर होता है? सोच समझ का आंसर करना है। चलिए, और जिसने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से सेशन को लाइक करेंगे और अपने सभी मित्रों के साथ सेशन को जरूर शेयर करेंगे। तो एक जूल कितने कैलोरी के बराबर होता है? तो 0.24, याद रखना है 0.24 कैलोरी के बराबर होता है। बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और ये जूल क्या है? तो याद रखना है जूल जो है ये उष्मा का एसआई यूनिट है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, पेलेग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? सोच समझ का आंसर करना है।
चलिए, पेलेग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन चला देगा सी के साथ, विटामिन बी थ्री की कमी से, याद रखना है। और विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? तो नियासिन है। क्या है? यहाँ पे लिख रहे हैं विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम नियासिन है, याद रखना इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, आयाम का एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है? सोच समझ का आंसर करना है। सारे प्रश्न बिल्कुल सिलेक्टेड लिए गए हैं। आयाम का एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है? तो याद रखना है मीटर होता है। सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, मीटर होता है। नेक्स्ट है, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? चलिए आंसर करेंगे, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? कैल्सीफेरॉल, याद रखना है, कैल्सीफेरॉल हो जाएगा विटामिन डी का रासायनिक नाम। ये टोकोफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो विटामिन ई का है। और नियासिन विटामिन बी थ्री का है। और साइनोकोबालामिन ये किसका है? तो ये विटामिन बी ट्वेल्व का है, याद रखना है, विटामिन बी ट्वेल्व का है। सभी प्रश्नों को याद रखना इंपॉर्टेंट है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं? तो ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin C या फिर विटामिन डी। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है विटामिन ई के साथ चला जाएगा, जो कि ऑप्शन में नहीं है। इसका राइट आंसर क्या जाएगा? विटामिन ई हो जाएगा। विटामिन ई को सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं, याद रखना है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है? सोच समझ का आंसर करना है। कौन सा ऐसा विटामिन है जो रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है? पूछा गया प्रश्न है। इसका सही जवाब है विटामिन के, याद रखना है। विटामिन के क्या करता है? रक्त को थक्का बनाने में मदद करता है। उसका रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है। नेक्स्ट है, छिली हुई सब्जी को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? सोच समझ का आंसर करना है। छिली हुई सब्जी को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? सही जवाब है विटामिन सी निकल जाता है और इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है, याद रखना है। नेक्स्ट है, कौन सा विटामिन मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करता है? काफ़ी बार यह प्रश्न पूछा गया है, सोच समझ का आंसर करना है। कौन सा विटामिन मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए विटामिन ए, याद रखना है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल है और विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग होता है, याद रखने। तो आज के सेशन में ये टोटल सत्ताईस इंपॉर्टेंट साइंस के प्रश्नों को रखा गया था, जो कि अक्सर एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।